Hello dear students, welcome back to Soumen Nath YouTube channel. देखिए, जो makaut का स्टूडेंट्स हैं और जो pass out students special supply examination दिए हैं, उन लोगों का कुछ जो स्टूडेंट्स था उन लोगों का रिज़ल्ट अभी नहीं निकला था, जिन लोगों का उन लोगों का फ़ेज़ टू का रिज़ल्ट आ चुका है। और ये देखिए, ये अगर makaut एग्ज़ाम डॉट नेट पे अगर आप लोग जाइएगा तो यहाँ पे देखिएगा लेटेस्ट अनाउंसमेंट आपको notice for publication of results of special supplementary examination 2019-20 phase two ये दिखाएगा। ये एकदम नया आया हुआ है। और इसके साथ अगर आप ये पेज खोलिएगा, इसमें क्लिक कीजिएगा तो ये पेज ओपन होगा। आ, यहाँ पे जो डिटेल्स है कि जिस स्टूडेंट लोगों का जो रिज़ल्ट नहीं निकला था सप्लीमेंट्री का, both under graduate and post graduate, उन लोगों का रिज़ल्ट अवेलेबल हो चुका है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी कहा गया है, देखिए ये पुराना दिखा रहा है और यहाँ पे ये सेवन जनवरी या चेंज क्यों नहीं किया गया ये पता नहीं। आ, फिर भी ये कहना चाहूँगा कि आप लोग एक बार जाके पोर्टल में अपना देख लीजिए रिज़ल्ट, शायद आप लोगों का रिज़ल्ट निकल चुका है। Under graduate and post graduate जिन लोग सप्लीमेंट्री यानी कि स्पेशल सप्ली जो दिए थे आप लोगों ने उसका, और जिन लोगों का रिज़ल्ट नहीं निकला था, मैं बार बार बोल रहा हूँ, जिन लोगों का रिज़ल्ट नहीं निकला था उन लोगों का शायद निकल गया है पूरा, तो देख लीजिए एक बार। और दूसरा न्यूज़ यही है। Hello dear friends, welcome back to Soumen Nath YouTube channel. देखिए, जो नया न्यूज़ मिल रहा है स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के Reopen के बारे में, उसमें ये कहा जा रहा है कि हमारे जो WestBengal के EDUCATION MINISTER हैं उसने जो ये कहा है कि सोच रहे हैं अभी तक, लेकिन उसके पहले कुछ चीज़ उन्होंने क्लियर कर दिया है। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ उन्होंने क्लियर किया है। कि देखिए, पहले वाला जो संडे को जो EDUCATION MINISTER पार्थो चट्टोपाध्याय ने जो कहा है उसमें के ये खुल के सामने आ रहा है कि जो टाइम लगेगा, यानी कि ठीक टाइम पे ही वो लोग जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है उसको खोलेंगे। ये सैटरडे भी उसने यानी कि हमारे EDUCATION MINISTER ने जना बताए थे। और उसके बाद फिर संडे को उसने एक ही बात दोहराया और उसको रिपीट किया और उसने ये कहा कि एजुकेशन के साथ जो हेल्थ है इसको भी इम्पोर्टेंस देना पड़ेगा, क्योंकि अगर कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ओपन हो जाता है और उसके बाद ये कोरोना फिर अफेक्टेड हो जाता है तो ऐसा कुछ डिज़ायरेबल नहीं है। और इसके चलते जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स है उसको खोलना भी ज़रूरी है। तो इसलिए वो लोग क्या कर रहे हैं, वो लोग एक डिस्कशन कर रहे हैं और इसके चलते जितने सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं उन सभी को सैनिटाइजेशन करने का जो स्टेज है वो स्टेज चल रहा है अभी तक। और राज्य में जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उसमें बहुत सारा यानी कि एस एफ आई, जैसे कि आप लोग जानते हैं, मैंने पहले भी बताया था, कुछ स्टूडेंट्स यूनियन है जो लोग मांग कर रहे हैं कि स्कूल कॉलेज एटलीस्ट प्रैक्टिकल के लिए खोला जाए और यूनिवर्सिटीज़ जो है उसको खोला जाए। तो इसके चलते यूनिवर्सिटी, कलकत्ता यूनिवर्सिटी का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उन लोगों ने ये कहा गया, कहा है कि जो प्रैक्टिकल क्लास है वो प्रैक्टिकल क्लास जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है उसको फॉलो करने के बाद ही किया जाएगा। और इसके साथ EDUCATION MINISTER WestBengal ने ये कहा है कि जो एजुकेशन इंस्टीट्यूट है ये एजुकेशन इंस्टीट्यूट सिर्फ ओपन करने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि ओपन कर देंगे एक बार, क्योंकि ये, ये देखा गया है कि ज़्यादातर जो इस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस पहले खोला गया था वो सब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन कुछ दिन के बाद बंद करना पड़ा, क्योंकि वहाँ पे जो स्टूडेंट्स था, टीचर्स लोग थे, सभी अफेक्टेड हो गए। तो इसके चलते आगे जाके कुछ ठोस कदम लेने वाले हैं, आशा तो यही लग रहा है। और एक बात उन्होंने कहा है कि जो स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं, यानी कि टेंथ स्टैंडर्ड का जो स्टूडेंट्स हैं एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का जो स्टूडेंट्स हैं, उन लोगों का क्लास एक दिन भी नहीं हुआ है। तो इसके ऊपर जो इलेक्शन है वो इलेक्शन भी आगे आ रहा है। तो इसके चलते जो H S as well as tenth standard का जो स्टूडेंट्स हैं, जो लोग यानी कि माध्यमिक एंड उच्च माध्यमिक देंगे, तो उन लोगों का एटलीस्ट जो कुछ अगर स्टडी चालू किया जाए, अगर हेल्थ को दिमाग में रख के, तो इसके लिए भी EDUCATION MINISTER कोशिश कर रहे हैं। और आ, कैसे किया जाए बाकी जो एजुकेशनल जो Institution जितने भी सारे हैं WestBengal में, जैसे कि ये ऑनलाइन में रेडियो, टेलीविज़न, टेलीफोन, इसके जो उन्होंने बताया कि ये सब अब चालू है, लेकिन उन्होंने ये भी स्वीकार कर लिया है कि बहुत सारा स्टूडेंट्स हैं जिन लोगों के पास ये सब अब जो बेनिफिट्स, ये बेनिफिट्स नहीं जा रहा है, तो इंटरनेट भी स्लो है। तो इसके चलते हम लोगों को नज़र रखना पड़ेगा, शायद दो तीन दिन के अंदर कुछ रिजल्ट निकल के आने वाला है। तो with this I come to an end to this session. Thank you, thank you very much. Don't forget to subscribe Soumen Nath YouTube channel.